हेलो एवरीवन, स्वागत आपका मेरे A M A education channel के ऊपर। आज के हमारे वीडियो के अंदर हम करेंगे mind map learning made simple chapter 12 business studies consumer protection. ये हमारा लास्ट चैप्टर है। वैसे तो इसके बाद एक चैप्टर और रहता है 13 एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट, बट उसके कोई भी Mind Map नहीं है और वो चैप्टर सिलेबस के अंदर नहीं है, तो इसलिए मैंने वो नहीं करवाया। मैं आपको नहीं करवाऊंगी, हम Chapter 12 तक ही करेंगे। हमारी जो पिछली वीडियो थी उसके अंदर हमने किया था marketing management mind map learning made simple. अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो मैं आप लोगों को लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, आप जाके चेक कर लेना। और अगर आप चैनल पे नए हैं तो सबसे पहले चैनल को जाके सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको नई नई अपडेट्स मिलती रहें। Consumer protection, the consumer protection act 1986। Who is consumer? Consumer कौन होता है? A consumer is one that buy goods for consumptions and not for resales for commercial purpose. The consumers also hire services for considerations. Consumers का मतलब क्या होता है? गुड्स एंड सर्विसेज को कंज्यूम करते हैं, रीसेल के पर्पज से नहीं। वो गुड्स, जैसे हम कोई भी गुड्स लेके आते हैं तो वो रीसेल के पर्पज से तो नहीं लेके आते हैं कि हम जाके मतलब इसको हमने खरीद लिया अब जाके हम इसको बेच देंगे, ऐसा तो हम नहीं करते हैं। हम रीसेल के पर्पज से उसको नहीं लेके आते हैं। Who can fill a complaint? कौन एक कंप्लेंट फिल कर सकता है? One or more consumer on behalf of a numerous consumer. और एक से ज़्यादा कंज्यूमर अगर वो अपनी जो उनको सर्विसेज दी गई हैं उनसे सेटिस्फाई नहीं है तो वो कंप्लेन कर सकते हैं। Any consumer, any registered consumer association, government legal heir for disgraced consumers. अब कंज्यूमर कौन से राइट्स मिलते हैं कंज्यूमर्स को? Right to consumer education, right to seek redressals और रिलीफ्स प्रोवाइड करवाए जाते हैं। राइट टू हियर, उनकी कंप्लेन सुनी जाएंगी। एंड राइट टू चूज, उनके पास ऑप्शन होता है कि वो प्रोडक्ट लें या ना लें। And right to be informed, कोई भी प्रोडक्ट के बारे में कोई भी चीज़ें तो उनको इन्फॉर्म करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। राइट टू सेफ्टी, कंज्यूमर की सेफ्टी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। ऐसा कोई भी प्रोडक्ट ना सेल करें जो कंज्यूमर को हार्म कर सकता है। रेमेडीज़ कौन सी अवेलेबल होती हैं? रिमूव कर सकते हैं हम डिफेक्ट एंड डेफिशिएंसीज को, रिप्लेस कर सकते हैं डिफेक्ट प्रोडक्ट को, कोई भी डिफेक्टिव प्रोडक्ट है उसको रिफंड दे सकते हैं उनके प्राइस को, एंड पे कंपेंसेशन, उनको कंपेंसेशन प्रोवाइड करवा सकते हैं, पे कर सकते हैं उनके डैमेजेस को, कोई भी उनके प्रोडक्ट को डैमेज हुआ है, आपने जो प्रोडक्ट दिया है वो डैमेज दिया है, डिसकंटिन्यू कर सकते हैं अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस को, डिसकंटिन्यू कर सकते हैं अपनी जो भी सेल्स हेजार्ड प्रोडक्ट्स हैं, विड्रॉ कर सकते हैं हेजार्ड प्रोडक्ट्स को, and pay 5% for more value of to consumer welfare refunds. जो भी कंज्यूमर वेलफेयर रिफंड होता है उसके अंदर हम 5% पे कर सकते हैं। स्पेशल मशीनरी के अंदर क्या हुआ कि आप अपनी कंप्लेन कहाँ कहाँ कर सकते हो। डिस्ट्रिक्ट फॉर्म के अंदर क्या होगा, president and two other members होंगे, जिसके अंदर से एक वुमेन होगी, एक, एक जो वुमेन है वो हर एक के अंदर कंपलसरी है। इसके अंदर जो वैल्यू होगी गुड्स एंड सर्विस की वो क्या होगी, 20 लाख होगी। इसके बाद मतलब, मतलब कि 20 लाख से नीचे नीचे होगी। उसके बाद स्टेट कमीशन के अंदर क्या होगा, resident and 2 other members होंगे, जिनके अंदर से भी एक वुमेन होगी। इसके अंदर वैल्यू क्या होगी कंप्लेन करने की, 20 लाख से ऊपर और 1 करोड़ से नीचे होगी, 1 करोड़ से नीचे होगी। नेशनल कमीशन के अंदर क्या होता है, प्रेसिडेंट होगा और 4 मेंबर और होंगे, जिनके अंदर से एक वुमेन होगी और इसके अंदर वैल्यू क्या होगी, 1 करोड़ से ज़्यादा ज़्यादा होगी।
अब जो कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं वो कंज्यूमर की भी होंगी। Be aware about goods and services, अपने जो भी गुड्स एंड सर्विसेज हैं उनके बारे में अवेयर रहें, स्टैंडर्डाइज गुड्स को बाय करें, लर्न करें जो भी हमारे एसोसिएटेड रिस्क हैं, रीड लेबल केयरफुली, जो भी लेबल्स उनको रीड करें carefully, get a fair deal, अपनी फेयर डील करें, ऑप्टिमम कैश मेमो ज़रूर लें, बिल अपना ज़रूर लें, फिल करें अपनी जो भी कंप्लेंट्स हैं, form consumer societies, buy legal goods only, जो भी लीगल गुड्स होते हैं उनको ही बाय करें, कंज्यूमर की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बनती हैं, एंड रिस्पेक्ट करें जो भी हमारा इन्वायरमेंट है उसको। And next topic was role of consumers organisation and NGO. Role क्या रहेगा कंज्यूमर्स ऑर्गेनाइजेशन का एनजीओ के अंदर, इसके अंदर इसके फंक्शंस क्या होंगे, एजुकेट करेंगे पब्लिक को। एनजीओज क्या करते हैं, मतलब जाके कैंप लगाते हैं, एजुकेट करते हैं अपनी पब्लिक को। पब्लिक जो भी periodically test consumer product, consumer के प्रोडक्ट को टेस्ट करते हैं, इंक्रीज करेंगे कंज्यूमर प्रोटेक्शन को, प्रोडक्ट लीगल एसोसिएशन एंड उनको फिल करने में, मतलब वो कंप्लेन करने से डरते हैं तो वो कंप्लेन अपनी फिल कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट वंस क्यों रहेगा, कंज्यूमर कोऑर्डिनेशन काउंसलिंग दिल्ली के अंदर है, कंज्यूमर कोर्स दिल्ली के अंदर है, वॉइस दिल्ली के अंदर है, कंज्यूमर प्रोटेक्शन काउंसलिंग अहमदाबाद के अंदर है, मुंबई घर पंचायत मुंबई के अंदर है एंड कट्स जयपुर के अंदर है। ये हैं इंपॉर्टेंट वंस, कुछ इंपॉर्टेंट जो एन जी ओज हैं हमारे वो। इसके बाद है important business point of view के लिए क्यों है, कंज्यूमर पॉइंट ऑफ व्यू के लिए क्यों है कंज्यूमर प्रोटेक्शन। गवर्नमेंट की कोई भी इंटरफेरेंस नहीं होगी अगर आप कंज्यूमर को प्रोटेक्ट करोगे तो मोरल जस्टिफिकेशन होगी, सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज आप सारी नहीं निभाओगे, यूज़ करोगे सोसाइटी रिसोर्सेज को एंड कंज्यूमर सेटिस्फाई रहेंगे आपको लॉन्ग टर्म के लिए, लंबे समय तक आपका बिजनेस चलेगा। कंज्यूमर पॉइंट ऑफ व्यू के लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, वाइड स्प्रेड एक्सप्लोइटेशन होगा, अनऑर्गेनाइज जो भी कंज्यूमर है, एब्सेंस ऑफ एसोसिएशन है, वो हेल्प करेगा आपका। कंज्यूमर को आप इग्नोर नहीं करोगे तो कंज्यूमर को उस चीज़ के लिए अच्छा लगेगा। आज की हमारी वीडियो के अंदर हमने किया है consumer protection mind map learning made simple chapter 13। इसी के साथ जो भी हमारे Mind Map थे वो कंप्लीट हो गए हैं। हमारी जो नेक्स्ट वीडियो होगी उसके अंदर हम करेंगे Mind Map अपने जो भी इकोनॉमिक्स के हैं, जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होंगे उनके हम Mind Map कंप्लीट करेंगे। ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए चैनल को जाकर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको नई नई अपडेट्स मिलती रहें। Thank you for watching my video.